स्वागत है आपका हमारे Backyard Exploration में। ये है अपने शहर के आखिरी छोर में खड़ा छोटा सा पर मीलों फैला हुआ पहाड़, जो कि अपने घर के छत से भी दिखाई देता है। इसका नाम है नाकटी डोंगर। पता नहीं इसका ऐसा नामकरण कब और क्यों हुआ था, पर शायद इसके नाक जैसे आकृति को देखकर पास के रहने वाले ऐसा नाम रख दिया हो। जैसे चेहरे पे खड़ी नाक हो तो चेहरा और भी सुंदर लगता है, ये पहाड़ भी अपने शहर की शोभा को दुगना कर देता है। लगता भी है ना, बड़े ही शान से खड़ा है, जैसे दीवार बनकर रखवाली करता हो शहर की। पर जब काले बादलों के झुंड उसके सर पर घुमड़ने लगते हैं ना, तो पहाड़ का चेहरा भी कुछ गंभीर सा बन जाता है। फिर सारे बादल धीरे धीरे उतरने लगते हैं पहाड़ की चोटी पर, फैल जाते हैं पूरे पहाड़ में और फिर पहाड़ को ही छुपा लेते हैं अपने आगोश में। दोस्तों, ये नज़ारा होता है पहाड़ों का बारिश के मौसम में। Patjhad me banjar bana pahadon में hariyali आने लगती है। नए पौधे, फूल, पत्तों से भर जाता है पूरा पहाड़। इन नई hariyali से सिर्फ पहाड़ का सौंदर्य ही बढ़ता है ऐसा नहीं, आसपास के रहने वाले आदिवासी भाई बहनों के लिए नए नए खाने की चीज़ें भी मिलना शुरू हो जाता है। ऐसा ही नहीं कि सिर्फ वही वो सब खाते हैं, बल्कि आसपास की बाजार में बेचकर उन चीज़ों को हम तक भी पहुंचाते हैं। ऐसा ही एक चीज़ है bamboo shoot, यानी कि अंकुरित बांस का छोटा सा पौधा, जिन्हें अलग-अलग जगहों में अलग-अलग नामों से जाना जाता है। अपना कोरापुट में तो इसको कोरडी या कॉरिडो कहते हैं। पड़ोसी राज्य छत्तीसगढ़ में इसको बास्ता कहते हैं और कहीं-कहीं इसको बांस के कोपले भी कहा जाता है। यह सब्जी के तौर पर खाया जाता है। लोग अलग-अलग तरीके से इसका सब्जी बनाते हैं अलग-अलग जगहों में। आदिवासी लोग इसको सुखाकर भी संरक्षित कर लेते हैं, बारिश के बाद भी इसका स्वाद लेने के लिए।
वैसे आदिवासी संप्रदायों में साग sabjion को सुखा कर रखने की परंपरा होती ही है। तो दोस्तों, हम भी जानेंगे इस सब्जी को कैसे बनाते हैं, कैसे दूसरे तरीके से प्रिजर्व कर सकते हैं हमारे अगले वीडियो में। तो फिर मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में।